नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मेरा नाम अदिति है and welcome back to the circle of life tarot. आज फिर से सिंगल पाइल रीडिंग देखेंगे, यही जानने की कोशिश करेंगे कि आपके इंसान आपसे क्या छुपा रहे हैं और ये रिश्ते में आ, वो खुश हैं या नहीं, वो क्या चाहते हैं आपसे। ऑलराइट, general reading है, सबके साथ रेजोनेट नहीं होगा। ऐसे रीडिंग्स जब मैं करती हूँ तो थोड़ा डर लगता है बिकॉज जैसे कार्ड्स आएंगे मैं वैसे ही एनर्जी जो है आप लोगों को पढ़ के बताऊंगी। अगर आप यहाँ पे नए हैं, welcome to the circle of life tarot. Bell icon ज़रूर दबाएं। I have almost 52,000 subscribers, लेकिन वीडियोस जो हैं सब लोगों के तरफ पहुंचती ही नहीं है। तो जब आप बेल आइकॉन दबाएंगे तो आपको समझेगा कि मेरी नई वीडियो अपलोड हुई है। अगर आप यहाँ पे रिटर्निंग है, thank you so much for your love and please do share about my channel, ताकि जो मैं मेहनत करके वीडियोस अपलोड करती हूँ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की तरफ पहुँचे। All right, let's find out आपके इंसान आपके लिए क्या फील करते हैं, uh, आपसे क्या चाहते हैं, उनके रिलेशनशिप को लेके सच्चाई क्या है। Archangel Michael, my guardian angels in the universe, Holy Spirit and the divine, give me messages which are in the highest good for my viewers. Right now, right now जो है रिलेशनशिप की एनर्जी क्या है, ओवरऑल एनर्जी, आपकी एनर्जी, आपके पार्टनर की एनर्जी। ओवरऑल एनर्जी स्नेक है। Okay, betrayal, lies, deceit and jealousy उन लोगों के साथ रेजोनेट होगा जहाँ पे आपको लगता है कि आपके पार्टनर ने या तो आपको धोखा दिया है, झूठ बोला है, चीज़ें आपसे छुपाई हैं, और अगर वैसा नहीं है तो रिलेशनशिप में जेलसी भी हो सकती है। अय्या, ऑलराइट, आपकी एनर्जी ये रिलेशनशिप में क्या है? बुक है यहाँ पे, secret admirer, secret affair, something hidden, intellectual connection. आप जो हैं आपको किताबें पढ़ना अच्छा लगता होगा, रिलीजियस बुक्स हो सकती हैं, नॉवेल्स हो सकती हैं, जनरल मैगजीन्स हो सकती हैं, लेकिन जस्ट जनरली रीडिंग इंफॉर्मेशन जो है आपको लेना अच्छा लगता होगा। अगेन आपके लिए ये रिलेशनशिप हिडन हो सकता है। फॉर सम ऑफ यॉल ये इंसान जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं शायद उनको पता नहीं है कि आप उनसे प्यार कर रहे हैं। ऑलराइट, अगेन आप दोनों का एक इंटेलेक्चुअल कनेक्शन हो सकता है, फ्रेंड्स हो सकते हैं और कोई टॉपिक पे जो है आप लोगों को बात करना बहुत अच्छा लगता होगा। एक ऐसा स्पिरिचुअल कनेक्शन हो सकता है जहाँ पे स्पिरिचुअलिटी के बारे में आप बात कर रहे हैं, तो एक ऐसी एनर्जी है जहाँ पे आपका ये इंसान के साथ एक इंटेलेक्चुअल कनेक्शन हो सकता है। But again there is an hidden energy and then I have bouquet here, surprise, blossoming, happy relationship, gift. For some of you all आपको लगता होगा कि ये रिलेशनशिप जो है uh, अच्छी बढ़ रहा है, uh, या ये इंसान ने आपको कुछ सरप्राइज या गिफ्ट दिया होगा। ऑल राइट, ये इंसान की जो है आपके लिए एनर्जी क्या है?
ये रिलेशनशिप को लेके एनर्जी क्या है? क्रॉस है यहाँ पे, burdened, obligation, codependency, regret. For some of you all right now आपके जो इंसान है वो एक ऐसी एनर्जी में है जहाँ पे ये रिश्ता उनको थोड़ा सा बोझ लगता होगा या ऑब्लिगेशन लगती होगी कि भाई कुछ ना कुछ करना है तो आप मेरे व्यूअर्स खुश होंगे, आपके कुछ एक्सपेक्टेशंस हैं, वो एक्सपेक्टेशंस को पूरा करना जो है ये इंसान को बोझ लगता होगा। एक ऐसी एनर्जी है जहाँ पे उनको कहीं ना कहीं कोई रिग्रेट्स भी हैं कि आपके साथ उनको कुछ ढंग से, किसी ढंग से उनको बिहेव करना चाहिए था, शायद उन्होंने वैसा नहीं किया। तो उनको एक ऐसी एनर्जी भी है जहाँ पे आपके इंसान को मे भी लगता होगा कि आप कहीं और जा रहे हैं, या आपके इंसान को लगता है कि जिस ढंग से उनको आपसे बिहेव करना चाहिए था उन्होंने वैसा बिहेव नहीं किया है। अगेन कोडिपेंडेंसी की एनर्जी है। आई थिंक आपके इंसान जो हैं कहीं ना कहीं बहुत बोझ के तले बिजी हैं और जब आप उनसे एक्सपेक्ट करती हैं, आप उनसे टाइम मांगती हैं या आप चाहती हैं कि ये इंसान आपके साथ ओपन रहे, तो ये इंसान की लाइफ में कुछ ना कुछ ऐसा है कि वो प्रॉब्लम्स आपको एक तो ओपनली नहीं बता पा रहे हैं एंड ऑल्सो उनको कहीं ना कहीं थोड़ी सी कोडिपेंडेंसी लग रही है कि आपके एक्सपेक्टेशंस जो हैं शायद ये इंसान राइट नाउ नहीं पूरा कर पा रहे हैं। ऑल राइट, और एनर्जीज देखते हैं जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं, ये इंसान के बारे में और इनके ये रिलेशनशिप को लेके क्या एनर्जी है, हम कुछ जानने की कोशिश करते हैं। सैजिटेरियस हो सकते हैं। टाइमिंग है within thirty days. Optimistic, adventurous, witty, restless, traveller, enthusiastic, independent, थोड़ा सा इररिस्पॉन्सिबल, टेम्परेंस की एनर्जी है, सैजिटेरियस की एनर्जी है। अगर आप टाइमिंग पूछ रहे हैं तो विद इन थर्टी डेज, तीस दिन के अंदर जो है आप लोगों के बीच में कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट हो सकता है। अगर नो कम्युनिकेशन है तो with in thirty days communication हो सकता है। जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं काफ़ी एडवेंचरस हो सकते हैं, बहुत पॉजिटिव माइंडसेट के हो सकते हैं, बहुत मजाकिया हो सकते हैं, बहुत इंटेलिजेंट हो सकते हैं, ट्रैवल करना इनको बहुत अच्छा लगता होगा। इंडिपेंडेंट पर्सनालिटी के इंसान है, इसीलिए इनको बंधा हुआ, कहाँ गए थे, किधर गए थे, कितने बजे आएंगे, खाना खाया क्या, दवाई ली क्या, ये सब इनको ऐसे अच्छा नहीं लगता है। अगेन थोड़े से मुंहफट हो सकते हैं, आउटस्पोकन हो सकते हैं और थोड़े से रेस्टलेस भी है, जो है ये इंसान हो सकते हैं। एक जगह पे जो है शांति से ये इंसान नहीं बैठ पाते हैं।
ऑल राइट, वुमन है यहाँ पे, यू आर, ये आपके लिए कार्ड है। You are the querent, a person you know, girlfriend, fiance, spouse, love interest, feminine energy. आपकी एनर्जी यहाँ पे आई है। ऑल राइट, आप ऐसे हो सकते हैं जिन्होंने आपके पर्सन के लिए tarot reading करवाई होगी या क्वेश्चंस पूछे होंगे। वाइट वुल्फ है, confidence, guidance, trust your inner knowing, intellectual freedom, believe in your power, resilience and stamina. आपके जो इंसान है ना वो ऐसे हैं जिनको कंट्रोल बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, बहुत कॉन्फिडेंट हैं और अपने गट, अपनी इंस्टिंक्ट, जो उनका जो उनका दिल कहता है उसी की बात वो मानते हैं और बहुत गो गेटर टाइप के इंसान भी हो सकते हैं। Sudden unexpected accident, cut, release, harvest, liberate, shock, ripening of the bandaid, no sorry, ripping of the bandaid, surprise and a reckoning. Mixed energies हैं यहाँ पे। नंबर टेन कंप्लीशन की एनर्जी होती है। कुछ ना कुछ आपके रिलेशनशिप में सडन कुछ हुआ होगा, अनएक्सपेक्टेड हुआ होगा, आपका एक्सीडेंट हुआ होगा, आपके इंसान का एक्सीडेंट हुआ होगा। फॉर सम ऑफ you all शायद आपने उंगली काटी होगी, कुछ आपको कट, यू नो जैसे हम बोलते हैं ना कि खरोच आई है या कुछ कट हुआ है। अगेन आपके इंसान की ऐसी एनर्जी है कि ये इंसान जब भी इनको लगता है कि आप इनको कंट्रोल कर रहे हैं या आप इनको बांध रहे हैं तो ये इंसान पीछे हट जाते हैं, कम्युनिकेशन बंद कर देते हैं, आपसे बात करना बंद करते हैं, बिकॉज इनको कंट्रोल नहीं अच्छा लगता। टैरो में देखेंगे कि ये इंसान इतने फ्रीडम लविंग क्यों है, कोई और है क्या इनके लाइफ में जो वो इनको इतना कंट्रोल करता है कि इनकी ऐसी एनर्जी है कि मुझे और एक रिश्ते में नहीं जाना है जहाँ पे इतना कंट्रोल है। तो ये इंसान जो है द मिनट इनको लगेगा कि आप इनको कंट्रोल कर रहे हैं, आप इन पे थोड़ा सा बोझ बन रहे हैं, किधर जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, ये इंसान जो है अपनी एनर्जी वापस ले लेते हैं, बात करना बंद कर देते हैं, चुप रहते हैं और ऐसी एनर्जी में आते हैं कि मैं अब चुप हो जाऊंगा। और मेरे जब ये इंसान चुप हो जाएंगे तो आपको इनकी खामोशी में ही आपको सीखना होगा कि आप इन, इनको इतना कंट्रोल नहीं कर पाते हैं। Intuition, subconscious, fantasy, romance, affection, recognition, invitation, sensuality, divine feminine, artistic. आप जो हैं काफ़ी सेक्सुअली, जैसे हम बोलते हैं ना कि आपकी जो सेक्सुअलिटी है, फेमिनिन एनर्जी आपकी बहुत होगी। जब लोग आपको देखते होंगे तो बहुत अट्रैक्टिव आप दिखते होंगे, राउंड चेहरा आपका हो सकता है, आर्टिस्टिक हो सकते हैं आप, अफेक्शनेट बहुत हो सकते हैं, बहुत रोमांटिक नेचर है आपका। आप चाहते हैं कि ये इंसान आपको ना, जैसे जो रोमांस होता है कि ऐसी एक रोमांटिक एनर्जी में आए, आपके साथ खड़े रहें, आपसे बात करें, फ़ोन पे लंबी लंबी बातें हों, बाहर जाए, रोमांटिक चीज़ें करें, तो ये जो है आपकी एनर्जी हो सकती है।
टैरो से देखते हैं ये इंसान जो है इनके लाइफ में राइट नाउ क्या चल रहा है, आपके लिए क्या फील करते हैं, आपसे क्या छुपा रहे हैं और आपसे क्या एक्सपेक्ट करते हैं। ऑल राइट, राइट नाउ ये उन लोगों के साथ रेजोनेट होगा ना जहाँ पे आपने आपकी पावर वापस ले ली है या आपने कुछ ना कुछ आपके इंसान को कहा है जिनके कारण उनका दिल टूटा है, ईगो उनकी हर्ट हुई है और वो जो है उन्होंने भी अपनी पावर वापस ले ली है। एक ऐसी एनर्जी है जहाँ पे आपने इमोशनली आपके पर्सन को कुछ कहा होगा कि आई डोंट नो कि आप मेरे से प्यार करते हैं, क्या आप मेरे को चीट कर रहे हैं, uh, आप क्या मुझे यूज़ कर रहे हैं, ऐसा कुछ इमोशनल बात जो है आपने आपके इंसान को बोली है जिसके कारण उनका दिल टूटा है और वो भी है ऐसे एनर्जी में आ गए हैं कि अगर आपको लगता है कि मैं इतना घटिया इंसान हूँ तो फिर आप क्यों मेरे साथ हो, तो उन लोगों के साथ रेजोनेट। और इसीलिए ये साइथ की एनर्जी है, सडन आपने कुछ बोला है और सडनली ये इंसान जो है आपसे गुस्सा हो गए हैं। ये इंसान जो है आपके लिए क्या feel, for some of you all ऐसा भी हो सकता है अगर आप सेपरेटेड नहीं है तो जो इनके लाइफ में जो फेमिनिन एनर्जी है, the queen of cups mother की एनर्जी हो सकती है, मोर सो वाइफ की एनर्जी हो सकती है, तो उनकी लाइफ में या उनकी मदर या अगर थर्ड पार्टी सिचुएशन है, उनकी वाइफ है, तो उनके लाइफ में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हुआ है जिसके कारण आप लोगों में ईगो का प्रॉब्लम हो सकता है। May be third party situation को आपके बारे में पता लग गया होगा, इसलिए ये रिलेशनशिप को ब्रेक करके आप लोगों के बीच में ईगो प्रॉब्लम्स हो रही हैं। ये इंसान जो है आपके लिए क्या फील करते हैं? कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसीज हैं यहाँ पे काफ़ी strong and Gemini, Libra, Aquarius, Sagittarius is also strong and Pisces is also strong. ये इंसान आपके लिए क्या फील करते हैं? All right, oh wow, okay, knight of knight of wands की एनर्जी है, नाइट ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है एंड टू ऑफ कप्स की एनर्जी है। उन लोगों के साथ रेजोनेट होगा जहाँ पे जो है रिलेशनशिप इन एंड आउट वाली एनर्जी है, लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप भी हो सकता है। आप जो मेरे व्यूअर्स हैं, आपको लगता है कि ये इंसान शायद आपके लिए सिर्फ एक फिजिकल रिलेशनशिप में है, अगर आप लोग एक फिजिकल इंटीमेट रिलेशनशिप में नहीं है तो एक ऐसी एनर्जी है जहाँ पे ये इंसान जब इनका मन होता है आपकी तरफ आते हैं, आपको मैसेज करते हैं, नहीं तो ये इंसान जो है बहुत बिजी, बहुत एक्टिव रहते हैं। ये इंसान की आपके लिए फीलिंग्स क्या है? ये इंसान जो है बहुत फिजिकल पैशन आपकी तरफ फील करते हैं, लेकिन जो कमिटमेंट देनी है, प्यार में जो कमिटमेंट देनी है, शादी का वादा करना है, एक you know formal commitment जो है वो ये इंसान नहीं देगा, लेकिन ये इंसान वो कमिटमेंट की तरफ काम करना चाहता है। बहुत स्टेबल एनर्जी है ये इंसान, जितने फिजिकली एक्टिव है, जितने आपके लिए you know passionate feel करते हैं, उतना ये इंसान जो है अपनी स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी, काम, पैसे के लिए मेहनत कर रहे हैं। और आपके साथ टू ऑफ कप्स की एनर्जी है, it is the energy of true love. Equal give and take करना चाहते हैं, एक डिवाइन कनेक्शन मानते हैं आप दोनों को, प्यार आपसे बहुत करते हैं, इमोशनल कनेक्शन आपके लिए बहुत फील करते हैं। और इनको ऐसे लगता है कि जितना आप उनको प्यार देते हैं उतना जो है आपको प्यार देने में ये इंसान थोड़े से स्लो हो सकते हैं, उसके कारण प्रॉब्लम्स हो सकती है। ये इंसान जो है ऐसे होंगे जहाँ पे आपको लगता होगा कि मैं ये इंसान को इतने गिफ्ट्स दे देती हूँ, ये इंसान मेरे को कोई गिफ्ट्स नहीं देता। मटीरियलिस्टिकली भी ये इंसान जो है ऐसे हैं जो आपको प्यार नहीं दे पा, ये इंसान का प्यार दिखाने का जो तरीका है वो सिर्फ I think through physical touch या बाहर घूमने जाना है या ऐसी ना फायरी एनर्जी है इनकी, जहाँ पे द प्यार का एक्सप्रेशन इज डूइंग सम, कि जब ये इंसान अपना प्यार दर्शाते हैं आपको तो ऐसी एनर्जी है जहाँ पे कुछ फिजिकल एक्टिविटी, घूमने जाना है, डेट पे जाना है, ऐसी वाली एनर्जी है। इंसान आपसे प्यार फील करते हैं, लेकिन इनका प्यार दिखाने का तरीका इज वेरी डिफरेंट फ्रॉम आपका तरीका। पैशन आपके लिए जो है बहुत ज़्यादा फील करते हैं। ये इंसान जो है ये रिलेशनशिप में क्या चाहते हैं कि चेंज हो और आप जो हैं कैसा इनके साथ बिहेव करें। ऑलराइट, ऑलराइट, ये इंसान जो है आपसे क्या चाहते हैं? ये इंसान चाहते हैं कि आप उन पे भरोसा करें, आप इतना इमोशनल चीज़ें ना सोचें। ये इंसान चाहते हैं कि आप जो है खुद भी थोड़ा सा ये रिलेशनशिप में एनर्जी दिखाएं। आप बहुत इमोशनल हो सकते हैं और आपके इंसान चाहते हैं कि आप जो है रिलेशनशिप में मोर फिजिकली इन्वॉल्व हो। अगर अब तक आप लोगों का एक फिजिकल कनेक्शन नहीं हुआ है तो ये इंसान चाहते हैं कि आप खुद से जो है इनिशिएट करें कि चलो डेट पे जाएंगे, मिलना है क्या, मे बी आप बहुत शाय हैं या आप शर्माते हैं, अपनी दिल की बात जो है ओपनली नहीं बताते, तो एक ऐसी एनर्जी है जहाँ पे ये इंसान एक न्यू, और अगर ब्रेकअप हुआ है तो ये इंसान चाहते हैं कि फिर से एक नया स्टार्ट हो। अगेन ये इंसान चाहते हैं कि ऑफ कोर्स इमोशंस की तरफ जाना है, लेकिन इमोशंस को इतना नहीं सोचना है और ये रिलेशनशिप में थोड़ी प्रैक्टिकल एनर्जी लाने की ज़रूरत है। उन लोगों के साथ रेजोनेट होगा जहाँ पे ये इंसान, जैसे मैंने कहा, बहुत प्रैक्टिकल है, आप बहुत इमोशनल और बहुत रोमांटिक है, तो ये इंसान ये रिलेशनशिप से फिजिकल इंटीमेसी चाहते हैं, फिजिकल एक्टिविटी चाहते हैं कि डेट पे जाएं, घूमने जाएं, फिजिकल एक्टिविटी करें। अगेन आपके साथ ट्रैवल भी करना चाहते हैं, अगर हॉलिडे प्लान करना चाहते हैं, ट्रैवल करना चाहते हैं, आपके साथ घूमना फिरना चाहते हैं। एक कमरे में बंद बैठ के ये इंसान को बहुत ज़्यादा भी बोर होता होगा। And again wants a very practical approach to the relationship, है ना। ये इंसान अम, किस बात से ये इंसान को रिलेशनशिप में डर लगता है? ये इंसान को लगता डर इस बात का लगता है कि ये जो है equal give and take relationship में नहीं कर पा रहे हैं। इनको पता है कि आप शायद रिलेशनशिप में ज़्यादा दे रहे हैं और जितना ये इंसान को आपको रिलेशनशिप में देना है उतना वो नहीं दे पा रहे हैं। एक बहुत स्ट्रॉन्ग स्पिरिचुअल कनेक्शन ये इंसान आपके साथ फील करते हैं, लेकिन ये कार्ड इज ऑल्सो साइलेंस, चुप हो जाना। तो दो चीज़ें हो सकती है, एक तो ये इंसान चाहते हैं कि ये रिलेशनशिप हिडन रहे, ये रिलेशनशिप छुपा हुआ रहे, और दूसरा ये इंसान चाहते हैं कि आप जो है इनको जो साइलेंट ट्रीटमेंट देते हैं कि सपोज ये इंसान ने आपके मन के जैसा नहीं किया, आपने कुछ कहा, इन्होंने रिस्पॉन्ड नहीं किया, मैसेजेस को लेट रिप्लाई किया, ऑनलाइन थे लेकिन मैसेजेस रिप्लाई नहीं किया, इन्होंने कुछ आपसे पूछा, आपने इनसे कुछ पूछा, उनका रिप्लाई लेट आया, कुछ ना कुछ आपकी जो बहस तू तू मैं मैं होती है, मिसकम्युनिकेशन, झगड़ा होता है, तो आप जो चुप हो जाते हैं, इनको जो साइलेंट ट्रीटमेंट देते हैं, वो साइलेंट ट्रीटमेंट ये इंसान नहीं चाहते हैं। This person wants that silent treatment to end, कि ये जो इमोशनल लिटरली ये इंसान है ना, वो इतने प्रैक्टिकल है और इतना इमोशन से दूर भागते हैं कि आप जब इमोशनल हो जाते हैं तो इनको लिटरली ऐसे इमोशनल अत्याचार लगता है कि ये बहुत ज़्यादा इमोशनल इमोशनल मैं नहीं सहन कर पा सकता, मुझे थोड़ा सा फन, थोड़ा सा एक्टिविटी, थोड़ा सा प्लेफुलनेस, थोड़ा सा हंसी मजाक ज़्यादा इनको रिलेशनशिप में अच्छा लगता है। Again for some of you all ये ऐसी एनर्जी है कि अगर थर्ड पार्टी सिचुएशन है तो आपके इंसान चाहते हैं कि आप दोनों इक्वल पार्टनर्स हों, इक्वल गिव एंड टेक करें, ताकि ये रिलेशनशिप छुपा हुआ रहे। बिकॉज अगेन अगर ये रिलेशनशिप छुपा हुआ नहीं होगा तो आ, ये रिलेशनशिप ख़त्म हो सकता है। तो आपके इंसान बहुत केयरफुल होंगे कि ये रिलेशनशिप बाहर किसी को पता ना लगे। मे बी आपकी ऐसी एनर्जी है कि पता लगने दो लोगों को, नो प्रॉब्लम, फिर हम यू नो यूनियन में आ सकेंगे, हम ओपनली बाहर घूमना घूम फिर सकेंगे। तो एक पार्टनर की ऐसी एनर्जी है कि दे उनको प्रॉब्लम नहीं है कि ये रिलेशनशिप ओपन में आए, लेकिन दूसरा पार्टनर जो है ये रिलेशनशिप को हमेशा हिडन, गुपित, छुपा हुआ रखना चाहता है और वो आपसे यही चाहते हैं कि आप जो है उनको मदद करें कि ये रिलेशनशिप जो है छुपा हुआ रहे। For some of you all आप कॉलेज में भी इकट्ठा होंगे। For some of you all आप कुछ नया कोर्स, कुछ नया सीख रहे होंगे, आपके इंसान कुछ नया सीख रहे होंगे। अगेन आपके इंसान चाहते हैं कि जो आप ये कम्युनिकेशन बंद करते हैं वो कम्युनिकेशन नहीं बंद करना है, कम्युनिकेशन के चैनल्स को ओपन रखना है और कम्युनिकेशन जो है प्रैक्टिकल होनी चाहिए। ऑल राइट, ये इंसान के जो है नेक्स्ट नेक्स्ट थर्टी डेज आया था, नेक्स्ट थर्टी डेज में ये इंसान के जो हैं आपके लिए एक्शंस क्या होंगे। Nine of cups, temperance and two of wow. Overall energy confusion की है, ये आप लोगों के साथ रेजोनेट होगा जहाँ पे या तो आपके इंसान की कहीं और शादी हो रही है और लोग हैं इन्वॉल्व, ये ये आप और आपके पार्टनर के बीच में एक थर्ड पार्टी हो सकती है, इसीलिए जो है आपको लग रहा है कि क्या आपके इंसान को छुपा तो नहीं रहे हैं, कहीं और किसी और के साथ इनका कुछ चल तो नहीं रहा है। अगर थर्ड पार्टी है तो थर्ड पार्टी के लिए क्या फील करते हैं, आपकी वो एनर्जी हो सकती है। अगले थर्टी डेज में आई सी हैप्पीनेस, मेरे को खुशी दिख रही है, विश फुलफिलमेंट दिख रहा है, एक बैलेंस दिख रहा है यहाँ पे। Again I have the Sagittarius energy और ट्रैवल का भी मुझे यहाँ पे कार्ड दिख रहा है, आप और आपके इंसान ट्रैवल भी कर सकते हैं, लेकिन एक ऐसी एनर्जी है जहाँ पे अगले थर्टी डेज में आपके इंसान आपको खुशी देंगे, आप लोगों में कम्युनिकेशन होगा, रिकंसिलिएशन हो सकती है। ये इंसान जो है एक ऐसी एनर्जी में आएंगे जहाँ पे उनको ये रिलेशनशिप को नेक्स्ट स्टेप की कमिटमेंट देने का थॉट इनके दिमाग में आएगा कि ये रिलेशनशिप को हम नेक्स्ट लेवल पे कैसे लेके जा सकते हैं। ये उनके लिए आसान नहीं है बिकॉज उनके इर्द गिर्द लोग हैं जो उनको कंफ्यूज कर रहे हैं, या ये इंसान के इर्द गिर्द लोग हैं जो इनके पीछे पड़े हुए हैं। ये इंसान को आपकी तरफ आने के लिए कुछ ना कुछ पीछे छोड़ना पड़ेगा और वो नेक्स्ट थर्टी डेज में वो प्लानिंग, वो सोच इनकी स्टार्ट हो जाएगी। आपकी तरफ आने के लिए ये इंसान को प्रॉब्लम हो सकती है बिकॉज सोसाइटी नहीं मानेगी। Stress, worry, sleepless nights, depression ये इंसान को होता है बिकॉज उनको पता है कि अगर ये आपको चूज करेंगे तो सोसाइटी, लोग ये एक्सेप्ट नहीं करेंगी, उनकी फैमिली ये एक्सेप्ट नहीं करेंगी। If you are on a break, ये पर्सन जो है आपको स्टॉक कर रहे हैं, मेंटली बहुत रेस्टलेस हैं। ऐसे इंसान हैं जो ओवर थिंक बहुत करते हैं, आपको बताते होंगे कि मैं बहुत हरफन मौला हूँ, बी हैप्पी, टेंशन नहीं लेना, लेकिन ये इंसान जो है बहुत ज़्यादा टेंशन हंड्रेड परसेंट लेते होंगे। ऑलराइट, इनके झट से जो है आपके लिए मैसेजेस देखते हैं। You are wrong, मैंने कहा ना यहाँ पे ये एनर्जी है यहाँ पे कि आपको लगता है कि शायद ये इंसान ने आपका दिल तोड़ा है, किसी और की तरफ गए हैं, आपको चीट कर रहे हैं, किसी और के साथ इन्वॉल्व है, इसीलिए जो है ये इंसान ने शायद आपसे बात करना बंद कर दिया है। तो आपको यही कहना चाहते हैं कि you are wrong, जो आपने सोचा है मेरे बारे में वो गलत है। I have so much, I have so much desire for you. ये इंसान जो है आपको बहुत डिज़ायर करते हैं, आपके लिए बहुत अट्रैक्टेड है। एस ऑफ सोर्ड्स है, अ, सच्चाई का कार्ड है, क्लियर मेंटल क्लैरिटी का कार्ड है। तो इनका आपको मैसेज यही है कि जो आप दिमाग में ये ख्याली पुलाव पकाते हैं, जो आप ओवर थिंक करते हैं, वो सब निकालो। Ace of swords is also the card of सच्चाई। अगर ये आपके साथ रेजोनेट होता है, आप अपने पर्सन पे डाउट करते हैं, आपको लगता है कि कोई और इन्वॉल्व है, please get a tarot reading done इधर बाय मी और anybody else to understand आपका क्या सिचुएशन है। अगर आपको लगता है कि आप आपके इंसान पे भरोसा नहीं कर पा रहे हैं, मुझे लगता है कि you know cards ऐसे हैं कि मोस्ट ऑफ you all आप आपके इंसान को ट्रस्ट कर सकते हैं। आपके मन की शांति के लिए और ये रिलेशनशिप को आगे बढ़ाने के लिए आप ज़रूर एक tarot reading लें ताकि आपको सच्चाई पता लगे। Alright, one more card. Again ace of sword, जैसे मैंने बोला ट्रुथ का कार्ड है, सच्चाई का कार्ड है। ओए, ये इधर क्यों आया है? <laughs> सेवन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। ये इंसान गिव अप नहीं करेंगे। जो भी आप इनको झूठ सच, इनके ऊपर जो भी आप एलिगेशन लगाओगे, जो भी आप इनको बोलेंगे एक्यूजेशन, जो भी आप इनको अ, बोलेंगे ना आप ऐसे हैं, आप ऐसे हैं, आप ऐसे हैं, सबसे जो है ये इंसान हमेशा इन्होंने फाइट किया है, लेकिन अब उनकी ऐसी एनर्जी आ गई है कि यू आर जस्ट नॉट, आप जो है इनको बिल्कुल ट्रस्ट नहीं कर रहे हैं। I need more balance, ये आपके लिए मैसेज है। ये इंसान चाहते हैं कि थोड़ा सा जो है आप ये रिलेशनशिप को लेके बैलेंस करें और खुद में थोड़ा सा बैलेंस लाएं। I just want to see you all the time. हमेशा जो है आपके साथ रहना चाहते हैं, आपको देखना चाहते हैं, इसीलिए जो है मैंने कहा ये आपको स्टॉक भी करते होंगे। You matter, ये इंसान कह रहे हैं कि आप मेरे लिए इम्पोर्टेंट हैं and also I I just want space, है ना। तो ये ऐसे इंसान हैं जो चौबीसों घंटे सिर्फ आपके बारे में नहीं सो, सोचते हैं, इन द सेंस कि ये बहुत बिजी इंसान लग रहे हैं, इनके लाइफ में बहुत सारी चीज़ें कंटिन्यूसली होती होंगी और this person I I just want you all the time.
I have so much desire for you and I want space. तो ये इंसान ऐसे हैं कि उनको अपनी इंडिपेंडेंट हैं, आप हमेशा उनके साथ हैं, लेकिन तो भी उनको अपनी लाइफ, अपने फ्रेंड्स, अपनी फैमिली, सबके साथ एंजॉय करना उतना ही अच्छा लगता है। और जब वो वैसा करते हैं, इसका मतलब नहीं है कि ये इंसान आपको भूल जाते हैं या आपसे प्यार नहीं करते हैं, बट ये ऐसे इंसान हैं जिनको हर चीज़ से जो है खुशी, एंजॉयमेंट अच्छी लगती है और वैसा वो चाहते हैं। This is all I have for you. If this does resonate, अगर ये रेजोनेट होता है तो please do like, share, comment and subscribe as always. Please do keep your energies and vibrations high. What you focus on is what you get, and I will see in your next reading.